हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। NAUHATTA TECH में आपका स्वागत है। देखिए आज हम लोग देखने वाले हैं रुक्मिणी पब्लिकेशन यानी प्लेटफार्म द्वारा बिहार एसआई यानी Bihar daroga का क्वेश्चन बैंक निकाला गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि टोटल इसमें 19 सेट दिया गया है और 2008 से 2024 तक जितने भी बिहार एसआई का एग्जाम हुआ है सभी इसमें दिया गया है। देखिए आप लोग के मैं एक एक करके सारे सेट करवा दूंगा, आप लोग उसको अच्छी तरीक़ा से देख लीजिएगा और मैं आपको डिस्कशन के साथ करवाऊंगा ताकि आप लोग का क्वेश्चन भी याद हो जाए। तो चलिए हम लोग यहाँ से देखते हैं। देखिए Bihar police अवर निरीक्षक एसआई प्रारंभिक परीक्षा हल प्रश्न पत्र जो कि 23/4/2008 का ये पेपर हुआ था। चलिए देखते हैं यहाँ से। देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के महान्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं, ठीक ना। और राष्ट्रपति किस अनुच्छेद में हो जाएगा? अनुच्छेद 52 में हो जाएगा, ठीक है। वहीं फिर बात कर लेते हैं महान्यायाधीश अनुच्छेद 76 में हो जाएंगे। फिर राष्ट्रपति नियुक्ति किन किन व्यक्तियों को करते हैं? तो भारत के प्रधानमंत्री के प्रधानमंत्री के सलाह पर मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों के भी नियुक्ति करते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं अन्य न्यायाधीशों के भी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति ही करते हैं। वहीं फिर बात कर लेते हैं कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक एवं राज्यों के राज्यपाल को भी नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। और अनुच्छेद 88 के अंतर्गत महान्यायाधीश किसी भी सदन में अथवा उसकी सहमति में बोल सकता है, किंतु अपना वो मत नहीं दे सकता है, ठीक ना। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति को सौंपता है। देखिए राष्ट्रपति का कार्यकाल का वर्ष कितना होता है? 5 वर्ष होता है, ठीक। राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद के तहत चलाया जाता है? 61 के तहत चलाया जाता है, ठीक ना। अनुच्छेद 57 में क्या है? तो राष्ट्रपति 5 वर्षों के कार्यकाल को पूरा करने के बाद ही क्या होगा? पुनः निर्वाचन राष्ट्रपति होंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? भारत में देखिए वर्तमान में राष्ट्रपति इस समय कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी हैं, लेकिन ये करंट है 2008 के, तो उस समय कौन थी? श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, ठीक ना। तो इसमें राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। उनका कार्यकाल था 2007 से 2012 तक था, ठीक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है अगला भारत के तेईसवें प्रमुख कौन बने हैं? उस समय की बात कह रहा है तो उस समय बने थे दीपक कपूर। कौन? दीपक कपूर। अब उनतीसवें बने हैं कौन हो जाएंगे? मनोज पांडे। और अट्ठाईसवें कौन थे? थल सेना मनोज मुकुंद नरवाणे थे, ठीक है। और तीनों सेना के अध्यक्ष कौन होता है? सुपर कमांडर तो होते हैं राष्ट्रपति होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन रहे हैं? इसमें देखिए सभी हो जाएगा, R C Lahoti, K N Singh, K G Balakrishnan, यानी सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? राज्य के जो मंत्री परिषद है किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो ये होता है विधानसभा, विधानसभा के प्रति। अब विधानसभा किस आर्टिकल में है? तो हो जाएगा 170 में, ठीक ना, आर्टिकल 170 में हो जाएगा, याद रखिएगा। वहीं इसमें बात कर लेते हैं कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। अब वैसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाता है जो विधानसभा क्या होता है बहुमत साबित कर सके, इसीलिए उसको नियुक्ति किया जाता है, ठीक ना। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बिहार में पुल सड़क निर्माण के लिए सरकार ने किस कंपनी के साथ अनुबंध किया? किस कंपनी के साथ? तो उस समय करंट का है तो ये तत्या कंस्ट्रक्शन। अगला क्वेश्चन है कि जूट के उत्पादन में बिहार का कौन सा जिला अग्रणी है? तो इसमें कौन सा हो जाएगा? पूर्णिया। कौन सा हो जाएगा? पूर्णिया हो जाएगा, ठीक है ना। और भारत विश्व में 35% जूट के सामानों का निर्माण करता है, ठीक है। और बिहार में जूट उत्पादन करने वाले जिले जैसे पूर्णिया हो गया, कटिहार, सहरसा, किशनगंज, मधुबनी, दरभंगा, ये सब हो जाएगा, ठीक है ना। और सबसे ज़्यादा भारत में जूट का उत्पादन कौन करता है? तो पश्चिम बंगाल करता है। देखिए सोने का रेशा यानी गोल्डन फाइबर के नाम से किसको जानता है? तो शहतूत जूट के रेशे के जाना जाता है, जूट को गोल्डन फाइबर भी कहा जाता है। अगला देखिए क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बाबू कुंवर सिंह ने बिहार के किस क्षेत्र से नेतृत्व प्रदान किया था? ये हो जाएंगे आरा से, आरा के थे बाबू वीर कुंवर सिंह, ठीक ना। आ, ये आरा कहाँ पे है? तो बिहार में, ठीक है। और इसमें फिर बात कर लेते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति की प्रमुख केंद्र कहाँ कहाँ थी? देखिए दिल्ली में, दिल्ली थी, कानपुर, लखनऊ, फतेह फतेहपुर और झांसी। दिल्ली से कौन थे? बहादुर शाह जफर। और कानपुर से नाना साहब और लखनऊ से बेगम हजरत महल। फतेहपुर से कौन थे? अजीमुल्ला, ठीक ना। और झांसी से रानी लक्ष्मीबाई। अगला देखिए क्वेश्चन है कि नवनिर्मित नालंदा विश्वविद्यालय के विजिटर कौन बनाए गए थे? तो उस समय देखिए बनाए गए थे 2008 में एपीजे अब्दुल कलाम, एपीजे अब्दुल कलाम बनाए गए थे। उसने मतलब एपीजे अब्दुल कलाम ने इस्तीफा अपना कब दे दिया? तो इस्तीफा ग्यारह में दे दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में लगभग कितने क्षेत्र पर कृषि कार्य होता है? बिहार में देखिए बिहार में होता है साठ परसेंट कृषि कार्य, ठीक ना। और राज्य की जनसंख्या का नवासी प्रतिशत भाग ग्रामीण क्षेत्रों के में निवास करती है, जिसमें लगभग अस्सी परसेंट जनसंख्या अपनी जीविका चलाने के लिए कृषि पर आधारित है, ठीक है। अब वहीं फिर बात कर लेते हैं कि भारत के जीडीपी में कृषि क्षेत्र का योगदान दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितना रहा था? तो अट्ठारह पॉइंट आठ परसेंट रहा था। और कृषि क्षेत्र में भारत में टोटल, भारत में टोटल कितना हो जाएगा? तो अड़तालीस परसेंट रोजगार सृजन करता है। और भारत में तैंतालीस परसेंट भूमि पर क्या है, मैदान का विस्तार है। इसमें राइट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के महान्यायाधीश को कौन हटा सकता है? कौन हटा सकता है? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति हटा सकते हैं, ठीक ना। और महान्यायाधीश की किस आर्टिकल में चर्चा है? छिहत्तर, छिहत्तर के फर्स्ट में भारत के महान्यायाधीश के पद के बारे में उल्लेख किया गया है। इसकी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। और महान्यायाधीश का वेतन कौन निर्धारित करता है? तो राष्ट्रपति ही निर्धारित करता है, ठीक ना। राष्ट्रपति नियुक्ति करते हैं तो राष्ट्रपति ही निर्धारित करता है। और राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर रहता है कौन? महान्यायाधीश। महान्यायाधीश क्या होता है? तो भारत का प्रथम कानूनी, कान, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, ठीक ना। अब वर्तमान में महान्यायाधीश कौन है? आर वेंकटरमणि, ठीक। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में कितने, बिहार में कितना प्रतिशत साक्षरता दर दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार है? तो इसमें देखिए हो जाएगा दो हज़ार एक के अनुसार पूछ रहा है तो इसमें हो जाएगा सैंतालीस पॉइंट पाँच तीन परसेंट। वहीं दो हज़ार ग्यारह के अनुसार पूछेगा तो कितना हो जाएगा? इकसठ पॉइंट आठ जीरो परसेंट, ठीक ना। और बिहार में दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार पुरुष साक्षरता दर कितना हो जाएगा? पुरुष इकहत्तर पॉइंट बीस हो जाएगा, ठीक है। और वहीं महिला के हो जाएगा इक्यावन पॉइंट इक्यावन पॉइंट पचास हो जाएगा। और दोनों को ये बोला था एक बार एग्जाम में कि इसको घटाने पर कितना आ जाएगा, तो आप लोग बना लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ध्यानचंद्र किस खेल से संबंधित खिलाड़ी रहे हैं? ध्यानचंद्र, देखिए ध्यानचंद्र, मेजर ध्यानचंद्र ये हॉकी के खिलाड़ी है, ठीक ना, हॉकी खिलाड़ी हैं। आ इनके मतलब कि जन्मदिन पर उनतीस अगस्त को क्या मनाया जाता है? भारतीय, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है, ठीक है। वहीं फिर बात कर लेते हैं कि जैसे कि सचिन तेंदुलकर ये क्या है? तो क्रिकेट के महान खिलाड़ी हैं, इनके, इनको भारत रत्न भी मिला था। कब मिला था आप लोग जरूर कमेंट करके बताइएगा, ठीक। अगला देखिए क्वेश्चन है कि यहाँ पे शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? तो फरीद खां, फरीद खां था, ठीक। और सूरी साम्राज्य का संस्थापक किसने किया था? अफगानी शासक था ये, शेर शाह सूरी नहीं किया था सूर साम्राज्य का। और शेर शाह का जन्म कहाँ हुआ था? तो होशियारपुर में हुआ था, बाजवाड़ा में। शेर शाह के पिता का नाम क्या था? हसन खां। क्या था? हसन खां। बिहार के क्या थे वो? सूबेदार। जमाल खां के अंतर्गत सासाराम के क्या थे? जमींदार भी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? देखिए कांग्रेस की स्थापना हुई थी 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी में, ठीक ना। इसके प्रथम बैठक बॉम्बे के गोकुल गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज के भवन में किया गया था, ठीक है। और कांग्रेस के प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने किया था? तो व्योमेश चंद्र, ठीक ना, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किए थे। इसमें टोटल कितने भाग लिए थे सदस्य ने? तो बहत्तर, बहत्तर सदस्य भाग लिए थे, ठीक। और कांग्रेस पार्टी की स्थापना पर लाला लाजपत राय ने क्या कहा था? सुरक्षा कवच, सुरक्षा कवच यानी सेफ्टी बल सिद्धांत दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि व्यक्तिगत सिद्धांत से संबंधित कौन रहा है? तो लॉर्ड डलहौजी। कौन रहा है? लॉर्ड डलहौजी। व्यक्तिगत सिद्धांत के तहत पहला राज्य मिलाया था कब? तो सतारा को अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में विलय किया था, ठीक ना, राज्य हड़प नीति के तहत। और डलहौजी अठारह सौ छप्पन में अवध राज्य को कुशासन के आधार पर भी ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि कहना है कि भारत का प्रथम वायसराय कौन था? प्रथम कह रहा है तो इसमें हो जाएगा कैनिंग, ठीक ना। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि ट्राई बेकर शब्द किस खेल से संबंधित है? देखिए ट्राई बेकर, ट्राई बेकर ये हो जाएगा इसमें फुटबॉल और हॉकी, फुटबॉल और हॉकी से हो जाएगा ट्राई बेकर, ठीक है। और ट्राई बेकर का संबंध इसमें क्या होता है फुटबॉल में, जैसे कि सेंटर होता है, पेनाल्टी होता है, किक होता है, ये सब होता है। और ट्राई बेकर भी होता है, जैसे कि हॉकी में, हॉकी में क्या होता है, हॉकी में भी पेनाल्टी का स्ट्रोक होता है, स्कूप होता है, ये सब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो देखिए इसमें हो जाएगा कुमार गुप्त प्रथम। ये किस साम्राज्य से था? ये गुप्त साम्राज्य से, यानी गुप्त वंश से था। नालंदा विश्वविद्यालय प्राचीन भारत में क्या था? उच्च शिक्षा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण विख्यात केंद्र भी था, ठीक ना। वहीं फिर बात कर लेते हैं कि विक्रमशिला, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? तो धर्मपाल ने किया था, ठीक ना। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त ने कब किया था? तो चार सौ छत्तीस एडी में किया था, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुंगेर निम्नलिखित में से किसकी राजधानी थी? मुंगेर, देखिए मुंगेर था मीर कासिम, मीर कासिम, ठीक ना, मीर कासिम की राजधानी थी। रॉबर्ट क्लाइव के हाथ की कठपुतली नवाब मीर जाफर को अंग्रेज ने सत्रह सौ साठ ईस्वी में हटाकर उसका दामाद था कौन? मीर जाफर। मीर जाफर के दामाद कौन था? मीर कासिम। उसको नवाब बना दिया और उसने बहुत चालाकी किया और चालाकी से अपना क्या किया, राजधानी परिवर्तन कर दिया, मुंगेर में कर दिया, ठीक ना। और मुंगेर में वहीं पे गोला बारूद का मतलब कारखाना भी लगाया था। इतिहासकारों ने मीर जाफर को क्लाइव को क्या कहा था? तो लोमड़ी कहा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुरु गोविंद सिंह की माता का नाम क्या था? देखिए गुरु गोविंद सिंह के माता का नाम इसमें दिया नहीं है, तो यहाँ पे इसका हो जाएगा गुजरी देवी, गुजरी देवी, ठीक ना। और गुरु गोविंद सिंह का जन्म कब हुआ था? तो 22 दिसंबर, ठीक ना, 22 दिसंबर सोलह सौ छाछठ ईस्वी में पटना में हुआ था। कहाँ होता है? पटना, पटना में हुआ था, पटना सिटी में हुआ था। और गुरु गोविंद सिंह की मतलब कि वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ था। आ, इनका बात कर लेता हूँ कि जैसे कि वैशाख के दिन गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की भी स्थापना किया था सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में, ठीक ना। अब पाहुल प्रणाली की शुरुआत भी गुरु गोविंद सिंह ने ही किया था। इन्होंने पांच कंकार, जैसे होता है केस, कड़ा, कृपाण, कच्छा और एक होता है कंघा, इस सब का प्रयोग किसने किया था? तो सिख गुरु के पांच, पांच कंकार तो गुरु गोविंद सिंह ने ही किए थे। देखिए सिख गुरु के नौवें गुरु पूछेगा तो कौन हो जाएंगे? नौवां गुरु देखिए हो जाएंगे तेग बहादुर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, कह रहा है फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म कहाँ हुआ था? इनका देखिए जन्म जो हुआ था फणीश्वरनाथ रेणु का, तो ये हो जाएगा पूर्णिया, पूर्णिया में हुआ था, ठीक ना। और इसमें बात कर लेते हैं इनका जन्म जो कि चार मार्च उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में हुआ था। आई ये हिंदी भाषा के एक प्रसिद्ध क्या थे? साहित्यकार एवं उपन्यासकार भी रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कामायनी पुस्तक के रचयिता कौन थे? देखिए कामायनी के हो जाएंगे जयशंकर प्रसाद। इनका फेमस से क्या है? रचयिता है कविता, ठीक ना। आ, इनका फिर बता दें कि जैसे कि इनको, इनको हिंदी भाषा का एक महाकाव्य है, ठीक ना, इनका, और यह आधुनिक छायावादी युग का सर्वोत्तम और प्रतिनिधित्व हिंदी महाकाव्य है। और जयशंकर प्रसाद अंतिम काव्य की रचना, इसका प्रकाशन कब हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखा था? देखिए अर्थशास्त्र पुस्तक ये राजनीतिक विज्ञान से संबंधित हो जाएगा और कौटिल्य विष्णुगुप्त द्वारा लिखा गया है, ठीक ना। अर्थशास्त्र को पंद्रह अधिकरणों एक सौ अस्सी प्रकरणों या भागों में, प्रभागों में बांटा गया है, ठीक ना। अर्थशास्त्र के बारे में जानकारी हमें मौर्य प्रशासन, मौर्य, मौर्य प्रशासन यानी मौर्य वंश की जानकारी मिलती है कि कैसे कैसे वहाँ पे व्यवस्था शासन की चलाया गया था, ठीक है। और इस, इसी ने मतलब चण कौटिल्य विष्णुगुप्त ने ही मतलब कि चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से धनानंद को अंध कर दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? देखिए इनकलाब जिंदाबाद का नारा ये भगत सिंह ने दिए थे, ठीक ना। और करो और मरो, करो और मरो हे राम का नारा किसने दिया था? तो महात्मा गांधी, ठीक। वहीं फिर बात कर लेते हैं सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस कहते तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा, ठीक है। और सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ठीक ना, ये मोहम्मद इकबाल ने किए थे, ठीक।
और जो एक और नारा है जैसे साइमन वापस जाओ और भारत छोड़ो, ये नारा किसने दिया था? नारा किसने दिया था? तो यूसुफ मेहर अली ने दिए थे, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बक्सर का युद्ध किन किन के बीच हुआ था? किस किस के बीच हुआ था? तो अंग्रेज, इसमें हो जाएगा कौन सा? तो इसमें हो जाएगा मीर कासिम और अंग्रेज के बीच हुआ था। बक्सर के युद्ध कब हुआ था? तो बाईस अक्टूबर, याद रखिएगा बाईस, बाईस अक्टूबर, अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था। आप उसके बाद इसमें कौन कौन थे? तो बक्सर के युद्ध में बंगाल के निष्कासित नवाब कौन था? तो मीर कासिम, जो फैक्ट्री अपना लगवाया था कहाँ पे? मुंगेर में, ठीक ना। अवध का नवाब था सुजाउद्दौला, ठीक ना। सिराजुद्दौला कहाँ का था? बंगाल का, लेकिन शुजाउद्दौला ये अवध का था। और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय था। इसमें तीन है, कौन कौन? मीर कासिम ये कहाँ का था? तो बंगाल का नवाब था, बंगाल का, बंगाल का निष्कासित नवाब था। अवध का शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय था जो कि दिल्ली का। और तीनों को क्या किया? अंग्रेज ने पराजित किया था। उसी के समय से ही अंग्रेज का अधिकांशतः वर्चस्व बन गया। और उस समय अंग्रेजी सेना का नेतृत्व तो किसने किया था? तो हेक्टर मुनरो ने किया था, याद रखिएगा। और इसका बक्सर के युद्ध में इलाहाबाद की संधि हुआ कब? तो सोलह अगस्त, सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था, ठीक ना। आ कहाँ हुआ था? तो गंगा नदी के तट पर हुआ था। गंगा नदी के तट पर ही है कौन सा? बक्सर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं? देखिए बिहार में टोटल बात करेंगे तो नौ प्रमंडल है। कौन कौन प्रमंडल है? तो पटना, सारण, मगध, पटना, सारण, मगध, दरभंगा, तिरहुत, दरभंगा, तिरहुत, पूर्णिया, कोसी, भागलपुर, मुंगेर, पूर्णिया, कोसी, भागलपुर, मुंगेर। इसमें कितना हो जाएगा? नौ। आप इसमें पूछेगा कि बिहार में कितने प्रखंड हैं तो पाँच सौ चौंतीस, कितना हो जाएगा? पाँच सौ चौंतीस हो जाएगा, ठीक ना। वहीं फिर बात कर लेते हैं बिहार का क्षेत्रफल कितना है। तो इस बार बिहार एसआई में पूछा था पीटी में, जो कि बारह सौ प्लस पोस्ट वाला में, जो कि चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ, एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ठीक ना। अब बिहार में लोकसभा सदस्य की सीट चालीस हो जाएगा, और बिहार में विधानसभा की सीट दो सौ तैंतालीस हो जाएगा, और राज्यसभा की सीट सोलह हो जाएगा, याद रखिएगा। इसमें राइट ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वर्ष दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या कितनी थी बिहार की? तो यहाँ आप देखिए उनतीस का राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कहना है कि सितारा देवी किस विद्या से संबंधित हो जाएगा? सितारा देवी, देखिए सितारा देवी ये हो जाएगा लोक नृत्य, लोक नृत्य से संबंधित हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पटना हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सोलह में, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में हुआ था, ठीक ना। और बिहार से उड़ीसा कब अलग हुआ? उन्नीस सौ छत्तीस में। बिहार कब बना था? उन्नीस सौ बारह में, और बिहार से उड़ीसा अलग हुआ उन्नीस सौ छत्तीस में।
वहीं फिर बात कर लेते हैं कि भारतीय हाईकोर्ट एक्ट उन्नीस अठारह सौ इकसठ द्वारा भारत में तीन हाईकोर्ट, कौन? भारतीय हाईकोर्ट एक्ट अठारह सौ इकसठ के द्वारा भारत में तीन हाईकोर्ट, कौन कौन? कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास। कब किया था स्थापना इसका? अठारह सौ बासठ में। आ कौन सा एक्ट था? अठारह सौ इकसठ के। अब वर्तमान में कितने हाई कोर्ट हैं भारत में? तो पच्चीस, पच्चीस है। पच्चीसवा कौन सा हो जाएगा? तेलंगाना, तेलंगाना हाई कोर्ट हो जाएगा। अब भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौदह से दो सौ बत्तीस तक उच्च न्यायालय की व्यवस्था किया गया है। और भारत का सबसे बड़ा हाई कोर्ट कौन सा हो जाएगा? तो इलाहाबाद, याद रखिएगा कौन सा हो जाएगा? इलाहाबाद, इलाहाबाद हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? देखिए महावीर की मृत्यु हुई थी, ये हुआ था पावापुरी। पावापुरी कहाँ है? राजगीर में है, जो कि बिहार में। और फिर बात कर लेते हैं इनका जन्म कब हुआ था? तो चार सौ अड़सठ ईस्वी में, चार सौ, चार सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ था। इनका जन्म कब हुआ था? पाँच सौ चालीस ईस्वी में। और कौन से तीर्थंकर थे? चौबीस में, चौबीस में तीर्थंकर थे। इनका बचपन का नाम वर्धमान था। इनका जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भगवान बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, तो लुम्बिनी कहाँ है? देखिए लुम्बिनी, लुम्बिनी कहाँ हो जाएगा? तो ये हो जाएगा नेपाल, नेपाल में हो जाएगा, ठीक है ना। कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में, ईसा पूर्व में हुआ था, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक ना। आ बुद्ध का जन्म कब हुआ? पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व में, कुंडग्राम वैशाली में। आ इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में, ठीक ना। महावीर का जन्म पाँच सौ चालीस, आ महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, ठीक, कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। देखिए बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? गौतम बुद्ध। इन्हें क्या कहा जाता है? लाइट ऑफ एशिया, यानी एशिया का ज्योति पुंज भी कहा जाता है। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ के ऋषभपत्तनम में, ठीक ना। वहीं फिर बात कर लेते हैं कि गौतम बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? तो श्रावस्ती में दिए थे। और गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण यानी कुशीनगर में कब हुआ था? तो चार सौ तिरासी बीसी में हुआ था। और गौतम बुद्ध के पूर्वजन्म से संबंधित कौन सा कथा हम जिसे ग्रंथ है? तो जातक, जातक, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड देश का कौन सा राज्य है? देश का देखिए अट्ठाईसवां, कौन सा हो जाएगा? अट्ठाईसवां। उनतीसवां राज्य पूछेगा तो तेलंगाना। या बिहार का अड़तीसवां जिला पूछेगा अरवल हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में लोकसभा सीटों की संख्या कितना है? अभी बताए हैं चालीस, ठीक ना। राज्यसभा का सोलह। नेक्स्ट है कि अंतर्राज्यीय सॉरी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? आठ अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, सॉरी आठ मार्च को मनाया जाता है, ठीक ना, आठ मार्च का। वहीं फिर बात करें बाल दिवस तो चौदह नवंबर को, बाल दिवस कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को मनाया जाता है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिंबिसार किस वंश का राजा था? बिंबिसार, बिंबिसार देखिए हर्यक वंश, हर्यक वंश के राजा था। हर्यक वंश के संस्थापक कौन था? बिंबिसार। बिंबिसार कब गद्दी पर बैठा? पाँच सौ चौवालीस ईस्वी में गद्दी पर बैठा था। हर्यक वंश भारत का प्रथम क्या था? ऐतिहासिक वंश था, ठीक ना। हर्यक वंश के अंतिम शासक कौन हुआ? नागदशक हुआ, ठीक। और बिंबिसार के दरबार में महान चिकित्सक कौन था? जीवक। जीवक कौन था? जीवक, ठीक ना। आ जीवक तक्षशिला के चिकित्सा में क्या कहता है, स्नातक, स्नातक भी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रथम सत्याग्रह गांधी जी ने कहाँ शुरू किया था? देखिए चंपारण में, जो कि बिहार को, बिहार में आने के लिए निमंत्रण किसने किया था? तो राजकुमार शुक्ल ने किया था। कब? तो 1916 के लखनऊ अधिवेशन में किया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय स्टेट बैंक ने हाल ही में भारत के बाहर कहाँ अपना नई शाखा खोली है? तो देखिए उस समय का करंट है, उस समय कहाँ खोला था? तो ये हो जाएगा राइट ऑप्शन नंबर इसमें बी हो जाएगा, ठीक है ना, इजराइल में खोला था, जो कि 2007 में, जून 2007 में खोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सार्क, सार्क का सबसे नया सदस्य कौन सा हो जाएगा? नया देखिए आठवां हो जाएगा अफगानिस्तान, ठीक ना, आठवां अफगानिस्तान। सार्क में कितने सदस्य हो जाएंगे? आठ, ठीक ना। सार्क की स्थापना कब हुआ था? आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी, कहीं कहीं देता है सात या आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी देता है, ठीक ना। इसका मुख्यालय कहाँ हो जाएगा? काठमांडू में हो जाएगा, ठीक। और सार्क में जैसे भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ का मुख्यालय कहाँ हो जाएगा? यूएनओ का मुख्यालय हो जाएगा न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क में हो जाएगा, ठीक है ना। आ इसका भवन सत्रह एकड़ जमीन उनतालीस मंजिला का है, ठीक ना। आई कौन सा द्वीप पर हो जाएगा? द्वीप पूछता है मैनहट्टन द्वीप पर, ठीक ना। इसका स्थापना कब हुआ? चौबीस अक्टूबर, अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्य उस समय कितना थे? जब संस्थापना हुआ तो उन समय इक्यावन थे, वर्तमान पूछेगा तो एक सौ तिरानवे, एक सौ तिरानवे हो जाएंगे, ठीक ना। अब भारत इसमें कब जुड़ा था? भारत इसमें पूछता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत कब जुड़ा था यूएनओ में? तो तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस। कब हुआ? तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस, ठीक। यूएनओ के कितने अंग हैं? तो छः, यूएनओ के छः अंग हो जाएंगे। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि शिवाजी को किसने कैद कर लिया था? देखिए शिवाजी को कैद किया था कौन? तो इसमें हो जाएगा औरंगजेब। कौन किया था? औरंगजेब ने, ठीक ना। मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? शिवाजी। अंग्रेज ने मई सोलह सौ छाछठ, मई सोलह सौ छाछठ ईस्वी में जयपुर भवन में कैद कर लिया किसको? शिवाजी को, ठीक है। और चौथ एवं सरदेशमुखी नामक कर किसने लगाए थे? तो शिवाजी ने ही लगाए थे, ठीक ना। अपने दरबार में मराठी भाषा के रूप में प्रयोग किया। अपने दरबार में कौन भाषा के? मराठी भाषा के प्रयोग किए थे। और शिवाजी का जन्म कब हुआ था? सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में उनका जन्म हुआ था, ठीक ना। शिवाजी मतलब कि शिवनेर दुर्ग में कहाँ हुआ था? तो शिवनेर दुर्ग में हुआ था। आज जून सोलह सौ पैंसठ में जय सिंह और शिवाजी के बीच में कौन सा संधि हुआ? सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि हुआ। कौन सा संधि? पुरंदर की संधि। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन अगला, अगला यहाँ पर देखिए तैंतालीस नंबर, तैंतालीस नंबर में कह रहा है कि महात्मा गांधी कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने? देखिए बेलगावी अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था? चालीसवां, चालीसवां अधिवेशन था, ठीक ना। आ, इसका अध्यक्ष किसने, कौन थे? तो महात्मा गांधी स्वयं ही थे, उसमें भाग लिए थे। उन्नीस सौ सोलह के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो अंबिका चरण मजूमदार ने किया था। और उन्नीस सौ उन्नीस के पूछेगा कांग्रेस का अधिवेशन तब पंडित मोतीलाल नेहरू ने किया था। वहीं उन्नीस सौ पाँच में पूछेगा तो बना, तो देखिए कहाँ हुआ था? तो बनारस में हुआ था, गोकुल गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था 1905 में, ठीक ना। और उन्नीस सौ चौंतीस में पूछेगा तो उन्नीस सौ चौंतीस देखिए बॉम्बे में हुआ था, राजेंद्र प्रसाद थे उसमें, ठीक। और उन्नीस सौ सोलह की पूछेगा तभी आप लोग बताए हैं, तो उन्नीस सौ सोलह में कौन थे, तो लखनऊ में हुआ था। तो उसके साथ साथ मुस्लिम लीग की बैठक के एक साथ और एक ही मंच पर एक ही समय आयोजित किया गया था, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था। देखिए बंगाल का विभाजन 1905 में, आ कौन था उस समय गवर्नर? लॉर्ड कर्जन था। कौन था? लॉर्ड कर्जन, ठीक ना। अब बंगाल के विभाजन 19 जुलाई 1905 ईस्वी के कर्जन द्वारा किया गया। अब बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को लागू हुआ। आज 16 अक्टूबर 1905 को कौन सा दिवस मनाया जाता है बंगाल में? राष्ट्रीय शोक दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। आज 16 अक्टूबर को गुरुदेव कौन थे? तो रविन्द्रनाथ टैगोर के नेतृत्व में रक्षाबंधन उसी दिन से मनाया जाने लगा, ठीक ना। आप बंगाल विभाजन को रद्द कब किया गया? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में किया गया था। किसने किया था? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने किया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक बुलाता है राष्ट्रपति। कौन बुलाता है? राष्ट्रपति ही बुलाता है। किस अनुच्छेद के तहत? एक सौ आठ के तहत बुलाता है, ठीक ना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, देखिए अब अब तक कितनी बार संयुक्त अधिवेशन बुलाया गया? तो अब तक देखिए तीन बार। कौन कौन? दहेज बिल निषेध पर उन्नीस सौ इकसठ में, बैंकिंग बिल पर उन्नीस सौ अठहत्तर में, और पोटा कानून पर दो हज़ार दो में बुलाया गया था। पोटा कानून कब आया था? दो हज़ार दो में, और उसको खत्म कब किया गया? दो हज़ार चार में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? देखिए राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक, संयुक्त बैठक ना, तो इसमें देखिए हो जाएगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति बुलाते हैं आर्टिकल एक सौ आठ के तहत, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि व्यक्ति ग्राम पंचायत की सदस्यता के लिए चुनाव लड़ना चाहता है तो उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? देखिए ग्राम पंचायत के लिए उसका उम्र होना चाहिए इक्कीस वर्ष या इससे ऊपर भी, ठीक है। और लोकसभा विधानसभा के सदस्यों के लिए न्यूनतम उम्र पच्चीस वर्ष, वहीं राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति राज्यपाल के लिए पैंतीस वर्ष, ठीक ना, पैंतीस। आम मतदान यानी वोट देने के लिए कितना हो जाएगा? अठारह वर्ष। आप प्रधानमंत्री बनने के लिए पच्चीस वर्ष, प्रधानमंत्री पच्चीस वर्ष, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ है? ये हो जाएगा कहाँ पे? पटियाला। पटियाला कहाँ हो जाएगा? पटियाला में हो जाएगा, ठीक ना। वहीं कीनन स्टेडियम, कीनन कहाँ हो जाएगा? कीनन जमशेदपुर। और ग्रीन पार्क स्टेडियम कानपुर हो जाएगा, ठीक है। और इंदिरा गांधी स्टेडियम कहाँ हो जाएगा? दिल्ली में हो जाएगा, ठीक ना। आप ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई में। नेशनल स्टेडियम कहाँ हो जाएगा? हॉकी का, तो दिल्ली में हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जसपाल राणा का नाम किस खिलाड़ी से संबंधित हो जाएगा? तो ये हो जाएगा जसपाल राणा ना, तो ये हो जाएंगे निशानेबाजी। कौन से हो जाएगा? निशानेबाजी, ठीक है। आकड़ा मलेश्वरी भारत की महान भारोत्तोलन खिलाड़ी भी है। और पीवी सिंधु भारतीय किस खिलाड़ी से संबंधित है? तो ये बैडमिंटन से है, ये महिला है पीवी सिंधु। और दीपिका दीपिका कुमारी भारतीय महिला जो कि तीरंदाजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजा भोज निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित थे? राजा भोज, देखिए राजा भोज ये थे परमार, कौन से? परमार राजवंश से थे, ठीक ना। परमार वंश की राजधानी कहाँ थी? धारानगरी, ठीक ना। परमार वंश के संस्थापक कौन था? उपेंद्र राज, याद रखिएगा। राजा भोज के शासनकाल में धारानगरी विद्या का क्या था? प्रमुख केंद्र भी था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद का किसने बनवाया था? दिल्ली में, दिल्ली में देखिए ये हो जाएगा औरंगजेब। किसने बनवाया था? औरंगजेब ने। आगरे के किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? शाहजहां। और वहीं दिल्ली में पूछेगा तो औरंगजेब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन में मेरठ में प्रथम सिपाही विद्रोह की आग किस दिन भड़की? देखिए आग भड़की थी किस दिन? यहाँ पर हो जाएगा दस मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। मेरठ की पैदल टुकड़ी जो कि बीस एन आई नेटिव इन्फेंट्री से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुआ, ठीक। और उसका मुख्य जिम्मेदार कौन थे? तो मंगल पांडे ही थे, ठीक ना। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग। एवं इंग्लैंड के प्रधानमंत्री उस समय पूछेगा तो पामर्स्टन था, ठीक ना। और वो पामर्स्टन किस पार्टी का था? तो लेबर पार्टी का था, लिबरल पार्टी का था, ठीक ना। अठारह सौ सत्तावन के सैनिक विद्रोह की समाप्ति कब हुआ? तो एक नवंबर, ठीक ना, एक नवंबर नवंबर उन्नीस सौ अठारह सौ अंठावन ईस्वी में समाप्त हुआ। शुरुआत हुआ दस मई अठारह सौ सत्तावन को, समाप्त हुआ एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को। आ, कौन सा, कौन घोषणा किया था? तो इलाहाबाद में घोषणा किया था लॉर्ड कैनिंग के द्वारा। अगला देखिए क्वेश्चन है कि बावन नंबर कह रहा है कि महात्मा गांधी की हत्या नाथूराम गोडसे ने निम्नलिखित में से किस तिथि को किया था? तो ये किया था तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को किया था, ठीक ना। और गांधी जी का जन्म हुआ था तो दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। और गांधी जी की हत्या नई दिल्ली के बिड़ला भवन में किया गया था। कहाँ का? तो बिड़ला भवन में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश में राजतंत्र की समाप्ति कर गणतंत्र की स्थापना किया गया? कहाँ पे किया गया? तो ये हो जाएगा देखिए नेपाल में। कहाँ हो जाएगा? नेपाल में हो जाएगा, ठीक ना। नेक्स्ट ये सब करेंट है। राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम उम्र कितना है? देखिए राज्यसभा के लिए कितना होता है? तो राज्यसभा के लिए होता है तीस वर्ष, ठीक ना, तीस वर्ष होता है, ठीक है। इसमें फिर बात कर लेते हैं कि राज्यसभा किस अनुच्छेद में हो जाएगा? अस्सी में, संसद उनासी में और लोकसभा इक्यासी में। राज्यसभा का गठन कब हुआ था? तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन ईस्वी में गठन हुआ था। और भारत का प्रथम बार द्विसदनीय भारत शासन एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस द्वारा बनाया गया था, ठीक। और राज्यसभा के सदस्यों की कार्यकाल कितना दिन का होता है? निर्वाचन कितना दिन का? तो छः वर्ष, छः वर्ष के होता है। और राज्यसभा के प्रत्येक सदस्य दो वर्ष बाद राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य अपना कार्यकाल पूरा करते हैं और उनके स्थान पर नए निर्वाचित किए जाते हैं। राज्यसभा कभी भंग नहीं होता है। राज्यसभा क्या है? उच्च सदन है, लोकसभा निम्न सदन है, इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2010 में आयोजित होने वाले कॉमनवेल्थ खेलों की मेजबानी करेगा कौन? कौन करेगा? तो इसमें हो जाएगा भारत। भारत उस समय दस में किया था, ठीक ना। और दो हज़ार बाईस में इकसठ पदक भारत ने लाया था राष्ट्रमंडल खेल में, और बाईस स्वर्ण लाया था, जिसमें से बाईस स्वर्ण और सोलह रजत और तेईस कांस्य लाया था, ठीक ना। और चौथा हासिल किया था, चौथा स्थान।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे आप लोग को मैं बता दूँ, यहाँ पे Bihar Droga का टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है। यहाँ पे देखिए पच्चीस क्वेश्चन है जो कि अर्थ के माध्यम से यहाँ पे देख सकते हैं और बहुत ही बेहतर फॉर्म में चलाया जाता है। गूगल फॉर्म के माध्यम से आप लोग उनचास रुपया पे कर वहाँ पे आप लोग जुड़ सकते हैं, ठीक है ना। आ, बहुत ही अच्छा खासा से चलाया जाता है, आप लोगों के आंसर भी दिया जाता है। ये देख सकते हैं यहाँ पे प्रिंस कुमार भाई ने चला रहे हैं, ठीक, उनका मोबाइल नंबर है, यहाँ पे संपर्क कर सकते हैं, ठीक। आ, यहाँ पे ग्रुप है, ग्रुप में जाकर आप लोग जोड़ सकते हैं, आप या मोबाइल नंबर से आप लोग अच्छी तरीका से बात करके जोड़ सकते हैं। आप लोग टेस्ट सीरीज लगाना चाहिए क्योंकि आप लोग को टेस्ट सीरीज से ही बहुत ही फ़ायदा मिलता है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छप्पन अनुच्छेद, सॉरी क्वेश्चन छप्पन कहना है कि वर्ष 2008 में हो रहे ओलंपिक खेलों का आयोजन स्थल, देखिए ये भी करंट है, तो ये हुआ था कहाँ पे, तो चीन में हुआ था, ठीक ना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, अगला देखिए क्वेश्चन, इसमें देखिए मैं बात करना चाहूँगा कि जैसे तैंतीसवां ओलंपिक खेल कहाँ हुआ 2024 में, तो ये हुआ था पेरिस फ्रांस में। और चौंतीसवां ओलंपिक लॉस एंजलिस यूएसए में 2028 में। पैंतीसवां ओलंपिक कहेगा तो ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया 2032 में होगा, ठीक ना। अभी फिर से आपको बता दें कि तैंतीसवां कहाँ होगा 2024 में पेरिस फ्रांस में होगा। और चौंतीसवां पूछेगा तो लॉस एंजलिस 2028 में होगा और पैंतीसवां 2032 में होगा ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलियन में, ऑस्ट्रेलिया में होगा। नेक्स्ट का क्वेश्चन कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे हो जाएगा? श्वेत देखिए दूध से हो जाएगा, किससे हो जाएगा? दूध से। ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत कब हुआ? उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में। और श्वेत क्रांति का जनक किसको माना जाता है? वर्गीज कुरियन। किसको माना जाता है? वर्गीज कुरियन को माना जाता है, ठीक ना। अगला इसमें क्वेश्चन है कि कह रहा है कि सतलज, चिनाब, रावी निम्न में से किसकी सहायक नदियां हैं? सतलज, चिनाब, रावी, ये देखिए हो जाएगा ब्रह्मपुत्र, सॉरी सिंधु, सिंधु का हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र तो तिब्बत से निकलती है और भारत में अरुणाचल प्रदेश में यूटर्न लेते हुए बांग्लादेश में चल जाती है। और गंगा कहाँ से निकलती है? तो गंगा गोमुख के गंगोत्री, गंगोत्री से निकलती है, ठीक ना। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिला के गोमुख से निकलती है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, इसमें देखिए राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई के भागीदार the great, the great खली का असली नाम क्या है? तो यहाँ पर हो जाएगा दिलीप सिंह राणा, दिलीप सिंह राणा हो जाएगा, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंडित रविशंकर का संबंध निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से रहा है? देखिए पंडित रविशंकर का संबंध ये हो जाएगा उनका किससे? सितार, सितार से हो जाएगा, ठीक ना। किसे लोकनायक कहा जाता है? देखिए लोकनायक कहा जाता है किसको? तो जयप्रकाश नारायण को, ठीक ना। और लोकमान्य किसको कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक को। और लोकहितवादी किसको कहा जाता है? तो गोपाल हरि देशमुख को कहा जाता है। और जननायक, जननायक कौन हो जाएंगे? कर्पूरी ठाकुर। अजातशत्रु किसको कहा जाता है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। वहीं माना, महामाना, महामाना देखिए मदन मोहन मालवीय कहा जाता है। हाँ, मदन मोहन मालवीय ने उन्नीस सौ कब सोलह ईस्वी में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किए थे।
अगला देखिए क्वेश्चन है कि बुलंद दरवाजा निम्नलिखित में से कहाँ है? बुलंद दरवाजा, देखिए बुलंद दरवाजा कहाँ हो जाएगा? तो ये हो जाएगा फतेहपुर सीकरी में। कहाँ हो जाएगा? बुलंद दरवाजा ना, देखिए ये बुलंद दरवाजा हो जाएगा फतेहपुर सीकरी, ये कहाँ हो जाएगा? आगरा में। अब बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने किया था? मुगल सम्राट कौन था? तो अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में किया था। ठीक, अकबर ने के ने अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना किया था। अकबर के काल में हिंदी साहित्य का क्या कहा जाता है? सुवर्ण काल कहा जाता है। ठीक, याद रखिएगा। एक लंबे अंतराल के बाद भारत एवं बांग्लादेश के बीच कौन सी रेलगाड़ी चलाई गई? चलाई गई इसमें देखिए हो जाएगा कौन सा? मैत्री एक्सप्रेस। कौन सा हो जाएगा? मैत्री एक्सप्रेस, ठीक ना। दो हज़ार सत्रह में भारत और बांग्लादेश के बीच बंधन एक्सप्रेस चलाया गया था। ठीक, थार एक्सप्रेस भारत और पाकिस्तान के बीच ये चलती है। और समझौता एक्सप्रेस भारत एवं पाकिस्तान के बीच ही चलती है। और भारत और बांग्लादेश के बीच तीसरी ट्रेन कौन था? मिताली एक्सप्रेस। कब चली थी? तो एक जून 2022 को चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के राष्ट्रपति को पद से कौन हटा सकता है? ठीक ना, चौंसठ का राइट ऑप्शन यहाँ पे भी हो जाएगा संसद। भारत का व्यापारिक संबंध सबसे पहले किस यूरोपीय देश से स्थापित हुआ? देखिए सबसे पहले स्थापित हुआ था पुर्तगाली से। अब भारत में पहला पुर्तगाली Vasco da Gama, Vasco da Gama कब आया था? तो वास्को डी गामा देखिए पंद्रह चौदह सौ अंठानवे में आया था। और फिर कब आया था? तो पंद्रह सौ दो में। और फिर तीसरा बार कब आया था? तो पंद्रह सौ चौबीस में, चौबीस में यहीं पे भी उसका मृत्यु हो गया था, ठीक ना। आप पहला बार आया था सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे में, याद रखिएगा। आप पुर्तगाली ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ खोली थी? तो कोचीन में, कोचीन पहले निर्माण कराया था, उसके बाद पंद्रह सौ तीन ईस्वी में, याद रखिएगा। नेक्स्ट है कि बेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से? देखिए बेलिंगटन कप ये हो जाएगा हॉकी, हॉकी से है बेलिंगटन कप। आप Beighton cup, Beighton cup, Aga Khan cup, Rangaswamy cup और Begum Rasool trophy cup, Maharaja Ranjit Singh cup, ये सब किससे हो जाएगा? हॉकी से। आप फेडरेशन कप ये किससे हो जाएगा? बास्केटबॉल से। फेडरेशन कप, ठीक ना, federation cup, Nehru cup, challenge cup, ये सब बास्केटबॉल से संबंधित हो जाएगा। आप फीफा कहेगा तो फुटबॉल से हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन है कि पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा हो जाएगा? पृथ्वी का एकमात्र पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह ये हो जाएगा, यहाँ पे राइट ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है, चंद्रमा, चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन है? चंद्रमा, ठीक है। आप बृहस्पति क्या है? तो सबसे तेजी से घूमने वाला एक ग्रह है, जो कि उसको क्या कहा जाता है? वैक्यूम क्लीनर ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जातक पवित्र ग्रंथ है किसका? तो ये हो जाएगा बौद्धों का। बौद्धों का क्या है? इसमें पुनर्जन्म की बात कही गई है, ठीक। अगला देखिए क्वेश्चन है कि उनहत्तर नंबर यहाँ पे कह रहा है कि स्वेज नौ परिवहन नहर भू मध्य सागर को किससे जोड़ता है? स्वेज नौ परिवहन नहर नहर भूमध्य सागर को किसके साथ जोड़ता है? देखिए स्वेज नहर ये हो जाएगा लाल सागर से। स्वेज नहर किससे जोड़ता है? लाल सागर को जोड़ता है।
ठीक ना। आज स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था? अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है। आई फ्रांसीसी इंजीनियर कौन था? तो इंजीनियर था फर्डिनेंड द लेसेप्स था। और स्वेज नहर की लंबाई कितना हो जाएगा? एक सौ अड़सठ किलोमीटर हो जाएगा। और स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? देखिए राष्ट्रीयकरण हुआ था, ये राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक ना। राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। भूमध्य सागर की ओर से स्वेज नहर पर बंदरगाह है कौन? देखिए पोर्ट कौन सा हो जाएगा? सईद पोर्ट। और उत्तर में हो जाएगा, उत्तर में उत्तर की ओर सईद पोर्ट, और वहीं दक्षिण में पूछेगा तो पोर्ट सईद हो जाएगा, ठीक ना। उत्तर में पोर्ट सईद और दक्षिण की ओर पूछेगा तो दक्षिण के पोर्ट स्वेज हो जाएगा, ठीक है। और पनामा नहर कब बनकर तैयार हुआ? उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में। और दो हज़ार ईस्वी में पनामा नहर पर पनामा देश का भी अधिकार हो गया। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि भगवान बुद्ध ने अपने पहले धर्म उपदेश दिए थे कहाँ पे? पहला देखिए धर्म उपदेश दिए थे, ये हो जाएंगे सारनाथ, सारनाथ के डियर पार्क में दिए थे, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए इकहत्तर नंबर, इकहत्तर नंबर में यहाँ पे राइट ऑप्शन देखिए कौन सा जाएगा? कह रहा है उन्नीस सौ सॉरी अनुच्छेद तीन सौ सत्तर का संबंध किस राज्य से हो जाएगा? तो ये हो जाएगा जम्मू से, जम्मू कश्मीर। उस समय ये अनुच्छेद था, अब इसको कुछ इसमें अनुच्छेद निर्वासित कर दिए गए हैं, ठीक ना। और जम्मू कश्मीर अपना एक क्या था, अलग संविधान था, लेकिन पृथक जब हुआ तो उस समय कौन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सत्तावन में पृथक हुआ था, तो अपना संविधान लिया था। जब विलय कर दिया गया तो सब भारत के, जैसे रुपया पैसा और संविधान भारत के ही लागू होता है जम्मू कश्मीर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजनामा किसकी, राजनामा फारसी में अनुवाद था, अनुवादक था कौन राजनामा का? देखिए राजनामा ये महाभारत का था, किसका था? महाभारत का था। और मुगल बादशाह अकबर ने महाभारत की फारसी में राजनामा के नाम से क्या किया था? अनुवाद कराया था। और महाभारत का पुराना नाम क्या है? जय संहिता, ठीक ना। यह विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है, ठीक। महाभारत के फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो नकीब खां, अब्दुल कादिर बदाऊनी एवं शेख सुल्तान द्वारा किया गया था। राजनामा का अर्थ क्या था? युद्ध का पुस्तक। राजनामा का मतलब होता है युद्ध का पुस्तक। अब महाभारत में महाखंड कितने हैं? महापर्व तो टोटल अठारह पर्व हो जाएगा, ठीक ना। और सबसे बड़ा पर्व पूछेगा तो भीष्म पर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह मुगल सम्राट जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ कौन था? देखिए दो बार राज्याभिषेक हुआ तो वो हुआ जंग जहांगीर, सॉरी औरंगजेब, औरंगजेब हुआ था, ठीक ना, औरंगजेब को, ठीक। देखिए औरंगजेब का पहला बार राज्याभिषेक इकतीस जुलाई सोलह सौ अंठावन को हुआ था, ठीक, कहाँ? आगरा में, ठीक ना। और दूसरा बार कहाँ हुआ? तो दिल्ली में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि औरंगजेब सॉरी अंग्रेजों का सुनहरा फरमान कब प्रदान किया गया? सुनहरा देखिए फरमान प्रदान किया गया था सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में। किसके द्वारा? तो गोलकुंडा के सुल्तान द्वारा किया गया था सोलह सौ बत्तीस में, ठीक ना। सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में अंग्रेज ने दक्षिण भारत में प्रथम कारखाना कहाँ खोला था? मसूलीपट्टनम में खोला था।
अगला क्वेश्चन है कि पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया था? देखिए पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार किया था 1510 ईस्वी में, ठीक ना। गोवा पुर्तगालियों का एक क्या था, उपनिवेश था। और पुर्तगाली ने गोवा लगभग, गोवा पर लगभग 450 वर्ष तक शासन किए थे। और पुर्तगाली गोवा से कब मुक्त हुए, यानी वहाँ से भगाए गए थे 1961 में, ठीक ना। अल्बुकर्क ने 1510 ईस्वी में गोवा को यूसुफ आदिल शाह से छीन लिया था। अल्बुकर्क ने छीना था कब, 1510 ईस्वी में। नेक्स्ट कह रहा है क्वेश्चन की रेशम किससे उत्पन्न होता है? देखिए रेशम उत्पन्न ये किससे होता है, तो ये हो जाएगा रेशम के कीड़े के प्यूपा से, रेशम के कीड़ों के प्यूपा से होता है, ठीक ना। आ कोकुन रेशम के धागे का बना होता है। आ कोकुन के भीतर बंद, बंद अचल लार्वा प्यूपा कहलाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे 77 नंबर की मोबाइल फो-, मोबाइल सेल फोन के नाम, सॉरी मोबाइल सेल फोन के काम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अति आवश्यक है? ये हो जाए कौन सा, उपयुक्त सभी, काम करने में अनुकूलन, हैंडसेट, सेवा प्रदान नेटवर्क, सिम कार्ड, ये सभी हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन से पर्सनल कंप्यूटर के कुंजी पटल की कुंजी परंपरागत टाइपराइटरों में उपलब्ध नहीं है? तो यहाँ पे देखिए कौन सा हो जाएगा, तो इसमें हो जाएगा एंटर, एंटर हो जाएगा, ठीक ना। नेक्स्ट कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द इंटरनेट कार्य प्रणाली से संबंधित है? तो ये हो जाएगा कौन सा, तो इसमें देखिए राइट ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सभी W W H T T P email सभी हो जाएगा, ठीक ना। इंटरनेट का आविष्कार कब हुआ? 1960 ईस्वी में हुआ था। इंटरनेट का विचार उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में Edward Richard project agency network की अवधारणा पर तैयार किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है क्वेश्चन कि जब सॉरी किस वर्ग किस रक्त वर्ग के व्यक्ति सर्वदाता यानी यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? तो यूनिवर्सल डोनर यानी दान देने वाला, तो ये हो जाएगा कौन सा, ओ। और सर्वग्राही पूछेगा तो ये हो जाएगा कौन सा, तो ए बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तने की कटाई का प्रयोग निम्नलिखित में से किसे पुनः उगाने के लिए किया जाता है? तो देखिए तना काट करके बोया जाता है गन्ना को, आप लोग जानते ही होंगे। देखिए एड्स का पूर्ण रूप क्या होगा, तो एड्स के देखिए पूर्ण रूप यहाँ पे हो जाएगा बयासी का right option acquire immunity deficiency syndrome हो जाएगा, ठीक है ना। इसमें राइट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला कहना है क्वेश्चन कि दूध के फटने पर कौन सा एसिड उत्पन्न होता है? तो यहाँ पर हो जाएगा लैक्टिक एसिड, ठीक है ना, लैक्टिक एसिड हो जाएगा। वहीं फिर बात कर लेते हैं जैसे कि टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल हो जाएगा, अंगूर में टार्टरिक अम्ल हो जाएगा, इमली में, इमली में भी टार्टरिक अम्ल हो जाएगा, और आंवला, आंवला में हो जाएगा, आंवला में देखिए ये क्या होता है, तो, आंवला में साइट्रिक अम्ल होता है। और सिरका देखिए सिरका छः परसेंट एसिटिक अम्ल में पाया जाता है, सिरका में छः परसेंट, ठीक।
अगला देखिए क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि सितारे किसके प्रबल स्रोत हैं? सॉरी सॉरी संतरे किसके प्रबल स्रोत हो जाएंगे? देखिए संतरा ये क्या होता है, तो इसमें होता है विटामिन, ठीक है ना, विटामिन होता है। और विटामिन ज उत्प्रेरक की भांति कार्य करता है। और संतरा में विटामिन कौन सा हो जाएगा? सी। सी को हम लोग एस्कॉर्बिक अम्ल भी बोलते हैं, ठीक ना। और सी सबसे बड़ा स्रोत होता है आंवला का। और जल में विटामिन कौन सा विटामिन घुलने वाला आता है? बी सी। कौन सा हो जाएगा? बी सी। आवासा में कहा जाएगा ए डी ई के। नेक्स्ट है कि कौन सा रोग मच्छर से होने वाला रोग नहीं है? देखिए मच्छर से कौन सा रोग नहीं हो सकता है, तो घेंघा। घेंघा किससे होता है? तो ये आयोडीन की कमी से होता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि पालक के पत्तों पत्ते किसके प्रबल स्रोत है? पालक के पत्ते विटामिन ए हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? विटामिन ए, आयरन की मात्रा होती है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दंत क्षय का कारण क्या है? देखिए दंत क्षय का कारण ये होता है, इसमें राइट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बैक्टीरिया जनित संक्रमण, बैक्टीरिया जनित संक्रमण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एंटी टॉक्सिन का इंजेक्शन किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? तो इसमें हो जाएगा टेटनस, टेटनस हो जाएगा। अल्बर्ट आइंस्टीन थे एक प्रसिद्ध, देखिए अल्बर्ट आइंस्टीन एक क्या थे? तो ये हो जाएंगे भौतिक शास्त्री, भौतिक शास्त्री, ठीक ना। और उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में भौतिक में नोबेल पुरस्कार इनको मिला था। कब? उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में अल्बर्ट आइंस्टीन को, ठीक है। और आइंस्टीन ने तीन प्रमुख सिद्धांत दिए, कौन कौन? विशिष्ट सापेक्षता का सिद्धांत, प्रकाश विद्युत प्रभाव का सिद्धांत, द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्य का सिद्धांत, यानी ई बराबर एम सी स्क्वायर का भी सिद्धांत इन्होंने ही दिया था। अगला क्वेश्चन है कि कहना है कि टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? देखिए टेलीफोन, टेलीफोन का आविष्कार किसने किए थे? तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किए थे, ठीक ना, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। अगला क्वेश्चन है कि भाप, भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया था? देखिए भाप का इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो ये हो जाएंगे जेम्स वाट। किसने किया था? जेम्स वाट ने किया था। और डायनेमो का आविष्कार किसने किया था? तो माइकल फराडे। किसने किया था? तो माइकल, माइकल फराडे ने किया था, ठीक ना, माइकल फराडे। वहीं डीजल इंजन का कहेगा तो रुडोल्फ डीजल नहीं किया था। और गैस इंजन पूछेगा तो डैमलर, डैमलर। और रेफ्रिजरेटर का कैटलिन एम हैरिसन। और लिफ्ट का खोज किसने किया था? F G Austin. Thermal flux का डीवर। पैराशूट का कहेगा तो Goergen, A G Goergen. Next question है पी एस एल वी का अर्थ क्या होता है? पी एस एल वी का अर्थ है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक ना। अगला देखिए क्वेश्चन है, कह रहा है तिरानवे नंबर, जब किसी माध्यम का ताप बढ़ता है तो उस माध्यम में प्रकाश का वेग, प्रकाश का वेग क्या होगा? तो उसमें प्रकाश का वेग अपवर्तित रहेगा, प्रकाश पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन प्रकाश पर जब जैसे जैसे मतलब कि प्रकाश आएगा प्रकाश पर प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक ना। जब किसी माध्यम का ताप बढ़ेगा, ताप किससे पड़ता है? ध्वनि पड़ता है। जैसे जैसे ताप बढ़ेगा वैसे ध्वनि का ताप यानी वेग बढ़ता जाएगा, लेकिन प्रकाश पर कोई परिवर्तन नहीं पड़ेगा, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन है यहाँ पे कि मुख्यतः निम्न गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। कौन सा गैस? ये हो जाएगा carbon dioxide, carbon dioxide, ठीक ना। जैसे C O two, C H four, N two O, O three, C F C और एच एफ सिक्स। अगला कह रहा है क्वेश्चन कि निम्न में से किसमें अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत का उदाहरण है? देखिए अपरंपरागत है तो ये हो जाएगा सौर लालटेन में, सौर लालटेन, ठीक ना। सूर्य जी टाइप तारा है, कौन सा टाइप तारा है? तो जी टाइप तारा है। और सूर्य पृथ्वी पर सभी जीवाश्म ऊर्जाओं का क्या है? स्रोत है। और सौर ऊर्जा पृथ्वी पर किस माध्यम से आता है? सूर्य का प्रकाश, तो विकिरण माध्यम से। और टॉर्च, टॉर्च क्या होता है? टॉर्च जो जलाने वाला हम लोग का लाइट, रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। निम्न यंत्रों में से विद्युत धारा का मापन किया जाता है। देखिए विद्युत धारा का मापन करते हैं हम लोग एमीटर से, ठीक ना, एमीटर या एम्पियर से मापते हैं, ठीक। आई मीटर को हमेशा विद्युत परिपथ के किस क्रम में लगाया जाता है? श्रेणी क्रम में लगाया जाता है, ठीक ना। आ एक आदर्श एमीटर, एक आदर्श एमीटर का प्रतिरोध क्या होता है? शून्य होता है, याद रखिएगा। डायनेमो वह यंत्र है जो निम्न में से निम्न को परिवर्तित करता है। डायनेमो, देखिए डायनेमो क्या करता है? तो डायनेमो चुंबकीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक ना। यहाँ पे देखिए जैसे सितार यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, अब विद्युत सेल पूछेगा तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, सौर सेल पूछेगा तो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, माइक्रोफोन पूछेगा तो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। और फिर बात कर लेते हैं कि मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश या ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है। अब विद्युत मोटर क्या करता है? देखिए मोटर में लाइन देंगे यानी विद्युत ऊर्जा को यंत्र में बदलता है, यांत्रिक ऊर्जा उसको नचाने का काम करता है। अगला देखिए क्वेश्चन है कि गैल्वनीकृत लौह चादर पर निम्न की परत चढ़ी होती है, चढ़ी होती है किस पे? ये हो जाएगा जस्ता, ठीक ना, जस्ता की परत चढ़ी होती है, ठीक है। और इस्पात में क्रोमियम की मिला देने पर क्या होता है? जंग रहित होता है, कभी जंग ही नहीं लग सकता है, ठीक ना। इस्पात में कौन कौन होता है? तो लोहा, लोहा, कार्बन, क्रोमियम, निकेल होता है, यानी चारों होता है, चारों का मिश्रण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी में उपलब्ध सबसे कठोर पदार्थ, देखिए सबसे कठोर पदार्थ हो जाएगा हीरा, ठीक ना। और सबसे अधिक घनत्व वाला या सबसे भारी तत्व कहेगा तो ओसमियम, ओथमियम हो जाएगा, ठीक ना। सबसे कम घनत्व वाला और सबसे हल्का और सबसे प्रबल अपचायक तत्व कौन सा जाएगा? अपचायक लिथियम, ठीक ना। और सबसे प्रबल उपचायक कौन सा जाएगा? फ्लोरीन, फ्लोरीन, फ्लोरीन का संकेत क्या होता है? तो एफ होता है। अगला कह रहा है कि यहाँ पे वॉशिंग सोडा किसका सामान्य नाम है? वॉशिंग सोडा देखिए हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा, ठीक ना। सोडियम कार्बोनेट सूत्र क्या आता है? N A two C O three into ten H two O, N A two C O three into ten H two O. और सोडियम देखिए सोडियम कार्बोनेट ये होता है क्या? धोने वाला सोडा होता है, ठीक ना। आ वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा का उत्पादन ये लिबुकन विधि या साल्वे विधि इससे किया जाता है, ठीक।
देखिए आप लोगों का ये सेट संख्या जो कि प्रारंभिक परीक्षा 2008 में पूछा गया था तेईस चार दो हज़ार आठ को, ये पूर्ण रूप से समाप्त हो गया इसका डिस्कशन। आप लोग इसको अच्छी तरीके से वीडियो को देखिएगा, आप लोगों को बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा इस क्वेश्चन से। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इतना ही, जय हिंद।